प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब एड और नेवर मिस अनादर अपडेट असलाम ओलेकूम वेलकम टो मैं चोनल टेक्निक अलेव मैं शुरू करते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि अपने किसी भी शूमी मुबायल जिसके अंदर मीज यूए लेवन अपडेटेड है उसके अंदर मीज यूए टुवल का कंट्रोल संटर कैसे यूज करें तो उस फीचर को यूज करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोह पे जाना है और यहाँ पर आपको मी कंट्रोल संटर के नेम से एक अप्लिकेशन मिल जाएगा तो इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है और दोस्तों अप्लिकेशन ओपन करने के बाद आपको चार परमेशन मिल जाते है तो आपको बारी बाओ इन चारो परमेशन्स को अलाउग कर देना ह। तो मैं फ llev फर्स्ट वाले परमेशन पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद आपको more downloaded services वाले API क्लिक करना ह। और यहां मी कंट्रोल सेंडर वाले API क רק करने चाले के बाद इसको on करने है और नीचे की दरफ से ओके कर देना है और इसी तरह यहाँ पर मैं तीनों परमेशन को अलाउक कर देता हूँ तो दोस्तों जैसा कि नोटिफिकेशन बार पर आप चेक कर सकते हैं मेरे मुबाइल पर कंट्रोल सेंटर इनेबल हो चुका है अगर आप यहाँ पर और भी चीज़ों को अड़ करनाछा है तो आपको रैड सेंट में उपर की तरफ इस वाले ऑकान पर कुली करना है और नीचे के दरफ से इन चीज़ों को अड़ कर सकते तो यहाँ पर मैं स्क्रीन डिकॉडर को अड़ कर लेते हूँ और add करने के बाद आप इस पर long प्रिश करके इसको उपर की तरफ कहीं पर भी adjust कर सकते हैं set करने के बाद आपको उपर की तरफ से done कर लेना है और दोस्तों अगर आप यहां पर notification shade वाले option को select करते हैं तो आपको stock android का notification बाहर देखने को मिल जाएगा तो मैं वापस से control center को select कर लेता हूँ और यहां center से आप swipe area को अपने हिसाब से set कर सकते हैं और layout वाले option पे click करेंगे तो आपको first वाइकॉन shape को change करने का भी option मिल जाता है और नीचे के तरफ आपको और भी features मिल जाएंगे तो मैं कुछ features को enable कर लेता हूँ और इसके बाद चलते है colors वाले section पे और यहां first वाइकॉन टाइप को change कर सकते हैं और नीचे के तरफ आपको brightness color को change करने का भी option मिल जाएगा तो यहां पर मैं red color set कर देता हूँ और इसी तरह यहां पर आप icons color को भी change कर सकते हैं तो यहां पर मैं आपको green color set करके दिखा देता हूँ अब यहां पर मैं brightness पर वापस से white color set कर देता हूँ और इसके बाद चलते हैं data usage वाले section पे और यहां पर आप इसको भी enable कर सकते हैं जिसके बाद आपको control center पर data usage देखने को मिल जाएगा और दोस्तों यहां नीचे की तरफ आपको इस application के और भी बहुत सरे settings और features मिल जाते हैं जिनको आप अपने हिसाब से enable या फिर disable कर सकते हैं तो जैसा कि notification बार पर आप चेक कर सकते हैं मेरे mobile पे control center enable हो चुका है अगर आपके mobile पे clear apps करने के बाद control center clear हो जाता है तो इसको fix करने के लिए आपको इस application पे long press करना और इस application को lock कर देना और clear apps करने के बाद control center remove नहीं होगा